नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद में एक बेल आइकन दिखाई देगा, उसको भी क्लिक कर दें ताकि जब भी भर्तियों कोई अपडेट होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों, सबसे पहली सूचना है सितंबर में टीईटी 2019 20 लाख आवेदन का अनुमान। लगातार समाचार पत्रों में आजकल टीईटी 2019 के बारे में सूचनाएं आ रही हैं। इसके दो दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें ये बताया गया था कि जो पीएनपी के सचिव हैं उन्होंने कहा था कि टीईटी 2019 का जो विज्ञापन है वो अक्टूबर में आ सकता है और आज के जो समाचार पत्र है उसमें लिखा हुआ है कि सितंबर में टीईटी 2019। फिलहाल देखते हैं कि आगे क्या लिखा है। नीचे लिखा है कि 2019 की शिक्षक पात्रता परीक्षा सितंबर में कराने की तैयारी है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय एलनगंज इसके लिए प्रस्ताव तैयार कर रहा है जो इसी महीने शासन की अनुमति के लिए भेजा जाएगा। इस साल भी 20 लाख के आसपास आवेदन की संभावना जताई जा रही है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने पिछले साल जून में बीएड को प्राथमिक स्तर की कक्षाओं में पढ़ाने के लिए मान्य किया था। उसके बाद से आवेदकों की संख्या में इजाफा हुआ है। 18 नवंबर 2018 को आयोजित टीईटी 2018 के लिए तकरीबन 22 लाख अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन किया था। यानी कि पिछली बार जो टीईटी आयोजित हुई थी उसमें 22 लाख अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन करवाया था। और नीचे लिखा है कि इनमें से सत्रह लाख तिरासी हज़ार आवेदकों को प्राथमिक व उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी किए गए थे। 2019 की टीईटी में बड़ी संख्या में बीएड डिग्री धारी धारियों के प्राथमिक स्तर की परीक्षा में आवेदन का अनुमान है। सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी के अनुसार इसी महीने प्रस्ताव भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों, काफ़ी दिनों से विद्यार्थियों को टीईटी 2019 का इंतज़ार था, तो अब उनका इंतज़ार खत्म हो रहा है और ये जो टीईटी की परीक्षा है इस सितंबर में अनुमानित है, ऐसा पीएनपी के सचिव ने कहा है। वहीं पर एक और स्पष्टीकरण है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसको लेकर विद्यार्थियों में काफ़ी परेशानी थी। नीचे लिखा है कि टीईटी में इस बार भी नहीं रहेगी निगेटिव मार्किंग। जैसे कि बीच में चर्चा हो रही थी कि टीईटी में इस बार निगेटिव मार्किंग हो सकती है, यहाँ पर लिखा है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा में इस बार भी निगेटिव मार्किंग नहीं होने के कारण अभ्यर्थी उन प्रश्नों का भी जवाब दे सकते हैं जिनके उत्तर को लेकर बहुत आश्वस्त नहीं है। ढाई घंटे की परीक्षा में 150 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। परिषदीय विद्यालयों का पाठ्यक्रम तैयार है तो टीईटी पास होने में कठिनाई नहीं होगी।
तो अब विद्यार्थियों की जो दुविधा थी, जो परेशानी थी, वो दूर हो गई है। टीटी जिस तरीके से पहले होता था उसी तरीके से होगा, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और ये आपका जो आवेदन है इसका बहुत जल्द आ जाएगा। इसके बाद में अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के LT GRADE परीक्षा की। लिखा है LT GRADE के रिजल्ट पर संकट। मैंने भी आप लोगों से बताया था चूँकि LT GRADE में विवाद इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि अब जो शेष विषय का जो परिणाम है वो अभी जल्द जारी नहीं होगा। हालाँकि विद्यार्थियों को मांग है कि जो भी पेंडिंग रिजल्ट हैं, जिन विषयों के परिणाम जारी नहीं हुए हैं, उनको तत्काल जारी किया जाए। नीचे लिखा है कि LT GRADE शिक्षक भर्ती परीक्षा में पेपर लीक मामले में हाईकोर्ट की ओर से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की याचिका खारिज किए जाने के बाद अब भर्ती परीक्षा के रिजल्ट पर भी संकट मंडराने लगा है। आयोग की याचिका खारिज होने के बाद एसटीएफ अब अपनी जांच तो तेजी से आगे बढ़ा सकती है और आयोग को भी अब परीक्षा से संबंधित दस्तावेज एसटीएफ को सौंपने होंगे। ऐसे में एसटीएफ अपना शिकंजा तेजी से कस सकती है और इसका असर LT GRADE शिक्षक भर्ती के उन विषयों के रिजल्ट पर पड़ सकता है जो विवाद सामने आने के बाद रोक दिए गए थे। इसके अलावा जिन विषयों का रिजल्ट जारी किया गया था उनमें से चयनितों के अभिलेखों का सत्यापन का कार्यक्रम भी स्थगित कर दिया गया था। तो जिनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होना था वो भी अब रुक जाएगा और जो शेष विषय के जो परिणाम थे वो भी अभी नहीं आएंगे। चूँकि एसटीएफ और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का विवाद बढ़ गया था, मामला कोर्ट में चला गया था, कोर्ट ने एसटीएफ के पक्ष में आर्डर दिया है और लोक सेवा आयोग की याचिका खारिज कर दी है। अब जांच होगी और जांच होने के बाद ही ये परिणाम आएगा। और आप लोग जानते हैं कि जांच कितने दिनों तक चलती है। जिस तरीके से आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह की जांच चलती रही और परिणाम अभी तक लंबित है। इसके बाद में एक और सूचना है सी टी ई टी की। लिखा केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की ओर से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 7 जुलाई को जिले के 77 परीक्षा केंद्रों पर होगी। परीक्षा में दो अलग परीक्षा दो पालियों में अलग-अलग होगी। इसमें कुल मिलाकर एक लाख से अधिक परीक्षार्थी शामिल होंगे। सीबीएसई की ओर से CTET 2019 का प्रवेश पत्र जारी किया जा चुका है। जिन्हें प्रवेश पत्र नहीं मिला है वो सीबीएसई की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस बार प्रवेश पत्र के साथ में कौन-कौन से प्रपत्र लेकर के जाना है। फोटो आईडी हमेशा लेके जाना होता है, कलर फोटो लेकर के आएँ तो कलर फोटो भी लेकर के जाना है। यहाँ पर लिखा सीबीएसई के क्षेत्रीय अधिकारी श्वेता अरोरा ने बताया कि परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर प्रवेश पत्र लेकर जरूर आए, तो ये कोई नई बात नहीं है। और अपने साथ एक कलर पासपोर्ट साइज फ़ोटो और एक फ़ोटो आईडी कार्ड अनिवार्य रूप से लेकर के आना होगा। तो इस बार जो थोड़ा सा बदलाव दिख रहा है वो है पासपोर्ट साइज साइज फ़ोटो का, तो इसको भी लेकर के आप जाएं।
तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।